एक्स लिंक्ड होगा कि रिसेसिव होगा?
क्या Kunal sir pedigree analysis solve करने में लगे हुए हो?
अरे हाँ सर, मतलब मैं देख रहा इतने सालों से क्वेश्चन नहीं आ रहा था, तो मतलब छोड़ देते बच्चे भी छोड़ देते, मैंने भी छोड़ दिया। अब ये हो गया कैसे करूं, मतलब मैंने देखा कि AFMT 2015 में इसका क्वेश्चन आया हुआ है। अब ये मैं उसमें असंज-, अ, असमंजस में हूँ कि मैं ये क्वेश्चन को सॉल्व क्या करूँ, कि एक्स लिंक्ड है कि ऑटोसोमल है कि डोमिनेंट है। तो थोड़ा सा कुछ सर इजीली ट्रिक या ट्रिप हो तो आप मुझे इसका समझा दीजिए।
बिल्कुल सर बिल्कुल। क्या होता है कई बार ना बच्चे सेम प्रॉब्लम रखते हैं कि ना कि सर रिसेंट ईयर में तो pedigree एनालिसिस आ नहीं रहे, तो क्या pedigree एनालिसिस छोड़ दें? तो 2015 में आया हुआ है, बिल्कुल आपने सही क्वेश्चन पकड़ लिया कि 2015 में pedigree एनालिसिस पूछा हुआ है। कोई बड़ी बात नहीं है कि यदि pedigree एनालिसिस का एक क्वेश्चन NEET एग्जाम में आ जाए तो छोड़ना तो कोई भी समझदारी नहीं है अपने लिए।
दोबारा नहीं,
तो एक एक नंबर जो है वो इंपॉर्टेंट है, चार नंबर देके जाएगा एक क्वेश्चन, तो अपने लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको छोड़ना तो नहीं चाहिए।
बिल्कुल।
हाँ, क्यों ना सीख लें, यस ट्रिक के थ्रू, या कोई ऐसी ऐसी टिप्स आपको बता दूं जिससे आपको बहुत इजीली पता पड़ जाए कि ये किस टाइप की डिजीज है, तो बहुत ही आसान हो जाएगा। तो क्यों ना इसको सीख ही लें। चलो आज इसको pedigree एनालिसिस को सीख ही लेते हैं ठीक से, ठीक है।
बिल्कुल सर,
तो क्वेश्चन देख लो बच्चों, क्वेश्चन है in the following human pedigree the field symbol represent the affected individual, identify the type of given pedigree. कैसा है ये pedigree? एक्स लिंक्ड रेसेसिव है कि ऑटोसोमल रेसेसिव है कि एक्स लिंक्ड डोमिनेंट है कि ऑटोसोमल डोमिनेंट है, पता लगाना है। पता लगाते देखो,
थैंक यू सर, कितना बड़ा मतलब एकदम इतना बड़ा सा डायग्राम आप मेरे लिए ले आए।
यस बिल्कुल, इस पे हम आसानी से समझेंगे चीजें।
बिल्कुल।
तो सबसे पहले ट्रिक बता देता हूँ, बच्चों को ट्रिक में बहुत इंटरेस्ट होता है सर कि ना सर ट्रिक बता दो फटाफट से ताकि हमारा क्वेश्चन बहुत जल्दी हो जाए।
हाँ, याद हो जाता है। बिल्कुल।
तो ट्रिक सबसे पहले बता देता हूँ। ट्रिक ये है कि कभी ऐसे pedigree एनालिसिस देखो और उसमें देखोगे कि मदर फादर दोनों नॉर्मल है, ये देख रहे हो, ये दोनों नॉर्मल है, ठीक है।
बिल्कुल।
जो एम्प्टी टाइप के बने हुए बॉक्स और सर्कल वगैरह जो है वो क्या बता रहे हैं, नॉर्मल पेरेंट्स को बता रहे हैं।
नॉर्मल
अब इन नॉर्मल पेरेंट्स का बच्चा जो है वो कैसा हो गया, डिजीज हो गया।
डिजीज हो गया।
तो कभी भी pedigree में ऐसा दिख जा, दिख जाए कि मदर और फादर दोनों नॉर्मल है और बच्चा जो है वो डिजीज्ड है, तो वो क्या होगा, वो हमेशा रिसेसिव होगा,
ओके, मतलब हम लोग ये कह सकते हैं ना कि डिजीज जो ये, अ, बॉक्स भरा हुआ है तो डिजीज है और खाली है तो नॉर्मल है।
रिसेसिव तो नॉर्मल है। यस
तो ऐसा क्यों होता है, मतलब कुछ पर्टिकुलर रीजन है क्या ऐसा होने के लिए?
यस। अब ये क्यों ऐसा हुआ वो हमको पूरा एनालिसिस करके देखना पड़ेगा कि कैसे ये नॉर्मल पेरेंट जो थे इनसे डिजीज्ड ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए।
ओके,
देखो सर क्या होता है कि जैसे ये एक एम्प्टी नॉर्मल जो है वो मेल दिख रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये मेल जो है इसके पास डिजीज वाली जीन हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, दोनों केसेस हैं।
नहीं भी हो सकता,
यदि नहीं होती, इसके पास भी नहीं होती, इसके पास भी नहीं होती, तो बच्चों में आने के चांसेस नहीं होते।
नहीं था, बिल्कुल भी नहीं थे।
लेकिन यदि इनके पास डिजीज वाली जीन है लेकिन दिख नहीं रहा हमको, ये लग रहा है नॉर्मल, बिल्कुल नॉर्मल, ये भी बिल्कुल नॉर्मल, ठीक है, लेकिन जीन है तो इसका मतलब वो क्या है, वो रिसेसिव कंडीशन है।
हम्म,
रिसेसिव कंडीशन में ही तो ऐसा होता है कि जो रिसेसिव जीन है, डिजीज वाली जीन रिसेसिव है, वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही, इंडिविजुअल नॉर्मल है लेकिन उसके पास वो जीन है, और यदि बच्चों में वो होमोजाइगस कंडीशन में आ जाए तो डिजीज हो जाएगी, यानी ये होमोजाइगस कंडीशन में आ गई होगी जीन, इसलिए ऐसा हुआ है।
आ गई है। बिल्कुल।
ठीक है, अब रिसेसिव में भी आपके माइंड में दो क्वेश्चन आएगा कि सर रिसेसिव में क्या है, ये ऑटोसोमल है या एक्स लिंक्ड है।
ऑटोसोमल है। राइट सर।
तो कई बार बच्चे ये देखते हैं कि ना कि यदि एक्स लिंक्ड डिजीज होगा तो ज्यादातर मेल में दिखेगा, ज्यादा दिखेगा, ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी।
देखिए राइट
आपको भी पता होगा सब बच्चों को कि हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है, उनकी फ्रीक्वेंसी किसमें ज्यादा होती है, मेल में ज्यादा होती है।
बिल्कुल।
ठीक है, मेल में ज्यादा दिख भी रहा है, लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी डायरेक्ट नहीं आंसर करना है, एक बार चेक कर लो, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं कि जैसे मान लो ये अफेक्टेड फीमेल है, मैं मान रहा हूं कि ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है, तो ये अफेक्टेड इंडिविजुअल है, तो अफेक्टेड इंडिविजुअल रिसेसिव कंडीशन में तो ऐसा होगा, रिसेसिव कंफर्म है, रिसेसिव कंफर्म है इसके बेसिस पे, लेकिन एक्स लिंक ऑटोसोमल ये हम चेक कर रहे हैं, तो मान लिया इसको कि एक्स लिंक रिसेसिव है तो एक्स डैश एक्स डैश ये अफेक्टेड इंडिविजुअल होगी, फीमेल होगी, मेल नॉर्मल है बिल्कुल तो एक्स वाई।
हाँ डायग्राम में भी दिख रहा है। कई बार बिल्कुल। एक्स वाई
अब देखो बच्चे कैसे हो सकते हैं, हमेशा मेल जो ऑफस्प्रिंग बनेगा उसमें एक एक्स यहां से आएगा, वाई यहां से आएगा, यानी मेल हमेशा कैसा बनेगा, एक्स डैश वाई वाला बनेगा, लेकिन यहां तो मेल नॉर्मल बन गया,
एक्स आएगा। नॉर्मल बन गया।
इसका मतलब ये एक्स लिंक तो नहीं है, एक्स लिंक नहीं।
नहीं है एक्स लिंक तो नहीं है क्योंकि मेल हमारा अगर ये मेल अफेक्टेड होता तो पॉसिबिलिटी चांसेस हो जाती है।
हाँ तो फिर यस तब पॉसिबिलिटी होती कि ये अफेक्टेड, ये एक्स लिंक्ड डिजीज हो सकता था यदि ये ब्लैक बनाया हुआ था तो, लेकिन नहीं है।
बहुत सही। बिल्कुल।
ठीक है, तो क्लियर हो गई बात। क्या क्लियर हो गई बात कि ऑटोसोमल है, ऑटोसोमल रिसेसिव है, और आंसर ही मिल गया हमको, तो एक्स लिंक नहीं है, हमको आंसर ही मिल गया।
बिल्कुल। बिल्कुल। एक्स लिंक्ड है।
क्या आंसर मिल गया है सब बच्चों को?
तो आज तो बहुत इजी क्वेश्चन लग रहा है ऑटोसोमल रिसेसिव है।
आंसर मिल गया है ऑटोसोमल रिसेसिव।
क्या बात है मतलब इतनी आसानी से कर दिया कि अगर आपका बॉक्स भरा हुआ हो जाता तो वो डिजीज से अफेक्टेड हो जाता, अगर नहीं है तो फिर वो नहीं निकला।
तो ना ठीक है।
बहुत नॉर्मल है, क्या बात है।
अब इसमें ना, इसमें और भी थोड़ी सी आ, काम की बातें जो है वो कर लेते हैं कि बच्चों ने बोला कि सर आपने रिसेसिव वाला तो बता दिया, कि डोमिनेंट की भी कोई ट्रिक है क्या कि जिससे पता पड़ जाए कि ये डोमिनेंट है कि नहीं। तो नॉर्मली हम क्या देखते हैं कि यदि जीन डोमिनेंट होगी तो वो सिंगल जीन भी होगी किसी इंडिविजुअल के अंदर तो अपने आप को एक्सप्रेस कर रही होगी।
बिल्कुल।
तो यदि डोमिनेंट जीन की pedigree का कोई एनालिसिस pedigree चार्ट बना हुआ होगा तो आप देखोगे कि उसमें ना सारे जनरेशन में लगभग हमको वो जीन मिल रही होगी या डिजीज जो है वो देखने को मिल रहा होगा।
दिख मिल रही होगी, बिल्कुल।
पेरेंट के अंदर भी होगा, बच्चों के अंदर भी होंगे, उनके बच्चों के अंदर भी होंगे, कहीं ना कहीं वो हमें मिल रहा होगा। लेकिन लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप डायरेक्टली देख के आंसर कर दो, नहीं, ट्रिक आपको पता पड़ गई है, लेकिन आपको यूज करना है क्या, आपको एक बार वेरीफाई कर लेना है फटाफट से कि आपने देखा ट्रिक अप्लाई की, आपको लगा कि ये हो सकता है, जैसे मेरे को लगा कि ऑटोसोमल रिसेसिव हो सकता है तो मैं क्या करूंगा, इसके ऊपर ऑटोसोमल रिसेसिव के अकॉर्डिंग सारी चीजें अप्लाई करके फटाफट से चेक कर लूंगा।
सॉल्व करके।
कैसे कि यदि ये नॉर्मल है, ऑटोसोमल रिसेसिव है और ये नॉर्मल इंडिविजुअल है तो क्या होगा, तो ये होगा या तो ये होगा या तो कैपिटल ए कैपिटल ए या फिर कैपिटल ए स्मॉल ए, ऐसा होगा।
कैपिटल राइट, बिल्कुल,
और डिजीज है तो होमोजाइगस कंडीशन होगी, क्या होगा सर, स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा।
ओम, बिल्कुल
बिल्कुल सही लिख रहा हूं मैं।
राइट, बिल्कुल स्मॉल ए स्मॉल, बिल्कुल सर,
अब यहां पर यदि ये वाली कंडीशन मान के चलते तो बच्चे में क्या कंडीशन आती, capital A small A, normal होते सारे बच्चे, लेकिन यहाँ पर तो कुछ डिजीज्ड भी है, इसका मतलब ये नहीं होगा।
बिल्कुल है, राइट, तो इसके अंदर ये कंडीशन तो नहीं है, राइट,
इसका मतलब यही कंडीशन पॉसिबल है कि यहाँ पर ये हो और यहाँ पर ये हो, तो क्या हो जाएगा, ये स्मॉल ए स्मॉल ए हो सकता है, ये कैपिटल ए स्मॉल ए हो सकता है, ये स्मॉल ए स्मॉल ए हो सकता है।
बिल्कुल, यहाँ बिल्कुल, बिल्कुल, मतलब ये वाला कैरियर हो जाएगा।
क्लियर हो गया, बिल्कुल क्लियर हो गया कि यहाँ पर इसका जीनोटाइप क्या है। कई बार क्वेश्चन में पूछते भी हैं कि यदि ऑटोसोमल रिसेसिव है तो इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल का या इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल का जीनोटाइप क्या है, तो भी आप इसी तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो।
हाँ, क्या है,
अब ये नॉर्मल है तो नॉर्मल इंडिविजुअल क्या हो सकता है, या तो ऐसा हो सकता है या फिर ऐसा हो, हो सकता है।
या फिर ऐसा,
अब देखो सारे नॉर्मल आ रहे हैं, ये भी नॉर्मल है, ये भी नॉर्मल है, तो पॉसिबिलिटी है दोनों में से कोई भी, लेकिन ये पता है कि ये बन रहा होगा हेटेरोजाइगस।
तो फिर राइट, क्योंकि नीचे वाला हमारे को डिसऑर्डर वाले मिल रहे हैं, बिल्कुल, मतलब मेरे समझ में आ गया है।
यस, बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही पहचाना कि नीचे वाला यदि डिस, हाँ तो कैपिटल ए कैपिटल ए सोच सकते थे आप, वैसे होता नहीं क्योंकि यहाँ पर भी एक जीन यहाँ से आएगी एक यहाँ से, तो यहाँ से स्मॉल ए वाली फिक्स है, लेकिन सिर्फ यदि हम इतना देखें तो ऐसा सोच सकते हैं।
अगर मैं इसको नहीं देखता तो मैं यहाँ कैपिटल ए कैपिटल ए कर देता, नहीं, बहुत सही, ओके, हाँ, तो पॉसिबल ही नहीं था, राइट, सकते हैं, बिल्कुल,
ठीक है, तो अब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा स्मॉल ए स्मॉल ए, ये भी हो जाएगा स्मॉल ए स्मॉल ए, ये कुछ भी हो सकता है दोनों में से।
ये स्मॉल है स्मॉल है, ये कुछ भी हो सकता है, राइट, क्या बात है, बिल्कुल,
सही बैठ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल एक एक चीज जो हमने पढ़ी है उसके अकॉर्डिंग ये pedigree सेटिस्फाई कर रही है सारी इंफॉर्मेशन को। यहाँ पर भी बच्चों में फिर से सर, अब मैं पूछूं कि बताओ इसका जीनोटाइप क्या है, नॉर्मल दिखने वाला होमोजाइगस नॉर्मल है कि हेटेरोजाइगस नॉर्मल है, तो आप देखोगे नीचे बच्चे में डिजीज आ रही है, मतलब, मतलब यहाँ पर एक स्मॉल ए वाली जीन तो प्रेजेंट होगी, होगी हेटेरोजाइगस होगा, कैरियर होगा ये, ठीक है, और नॉर्मल ऐसा या ऐसा हो सकता है।
डिजीज आ रहा है, बिल्कुल आ रही है, प्रेजेंट होगी ही होगी, बिल्कुल सर होगी, बिल्कुल, ये ऐसा भी हो सकता है, बिल्कुल,
बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर भी ये नॉर्मल इंडिविजुअल है, या तो ऐसा हो सकता है या ऐसा हो सकता है।
हाँ बिल्कुल,
अब सारे नॉर्मल हैं तो नॉर्मल तो ऐसे ही है क्योंकि एक स्मॉल ए यहाँ से आ रहा है, तो दोनों में से कोई भी पॉसिबिलिटी है, इसके ज़्यादा चांसेस रहेंगे।
सारे नॉर्मल है तो फिर चांसेस है, बिल्कुल
तो इस तरीके से बच्चों pedigree एनालिसिस करते टाइम आपको सारी चीज़ें जो है बहुत डिटेल में आराम से करनी है। ट्रिक आप इतनी ध्यान रखो कि पेरेंट यदि नॉर्मल दिख रहे हैं और बच्चों में डिजीज आ रही है तो इसका मतलब वो रिसेसिव ही होगा, ठीक है। और यदि आपको दिख रहा है कि कोई आ, कहीं पे आपने देखा कि पेरेंट जो है वो नॉर्मल है, बच्चे जो हैं वो डिजीज हैं, तो डोमिनेंट वाला केस तो नहीं हो सकता क्योंकि डोमिनेंट जीन एक भी कहीं पे होती तो वो अपने आप को एक्सप्रेस कर रही होती, ठीक है।
बस करेंगे, बिल्कुल।
चलो तो फिर अब बच्चों को कुछ दे भी दे, होमवर्क दे दे सर।
हाँ, एक क्वेश्चन बच्चों को और मेरे को भी दे देते हैं।
अच्छा ठीक है सर,
मतलब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए बच्चा, क्वेश्चन पूछा कि study the pedigree chart given below and what does it show. ये भी AIPMT 2009 का क्वेश्चन है और ऐसे पॉसिबिलिटीज चांसेस है कि इस साल भी कोई शायद pedigree से एक आधा क्वेश्चन आ जाए क्योंकि इतने साल में नहीं दिखा है और ये one of the important topic में ऐसा है।
बिल्कुल सर,
तो आपके पास ऑप्शंस है, आप फटाफट कमेंट बॉक्स में हमें सही आंसर बताइए इस pedigree एनालिसिस के अकॉर्डिंग कि what will be the correct answer for that. Clear है? और कमेंट बॉक्स में आप हमें फटाफट से बताइए कि आपको नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहिए इंटरेस्टिंग, और ऐसी टिप्स के साथ हम लोग आपसे मिलते रहेंगे। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ऑल the best.
Thank you.